नमस्कार दोस्तों, हमारे dog को कई Ticks, माइट्स, फ्लीज वगैरह जो एक्टोपैरासाइट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। यानी ऐसे छोटे-छोटे कीड़े जो dog की स्किन पे लग जाते हैं, उसका खून चूसते हैं, उसको इरिटेशन कर देते हैं, बहुत ज़्यादा dog हमारा परेशान रहता है। तो आज के इस video में मैं इसी परेशानी का छुटकारा लेके आया हूँ, वो भी एक देसी इलाज से, बिल्कुल घरेलू और सुरक्षित इलाज। कई प्रकार की मेडिसिन्स मार्केट में मिलती है, पेट ओनर्स डरते हैं उन्हें यूज़ करते हुए कि पता नहीं कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो जाए, मेरा डॉगी जो है वो बीमार ना हो जाए, कई दिक्कतें होने से डरते हैं और वास्तव में दिक्कतें हो भी जाती है। आज मैं जो आपको नुस्खा बताने वाला हूँ, जो घरेलू चीज़ें बताने वाला हूँ, वो दो चीज़ें हैं, उनको मिला करके अगर आप लगाते हैं तो सारे के सारे एक्टोपैरासाइट्स यानी जो भी जीव dog के शरीर पे लगे हुए हैं, चाहे वो छोटे हैं चाहे बड़े हैं, सभी दूर भाग जाएंगे, यानी आपके dog के नज़दीक भी नहीं आएंगे। तो हमें करना क्या है, देखिए हमें मार्केट से नीम का तेल लेके आना है। नीम ऑयल 100 एम एल की बोतल लगभग सभी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है, कोई बड़ा इश्यू नहीं है। इसके अलावा हमारे घर में ही मिल जाता है नारियल का तेल। देखिए नारियल का तेल आप एक चम्मच लें और एक चम्मच ही उसमें नीम का तेल मिला दें और दोनों को मिक्सअप करके अच्छी तरीके से अपने dog की हर हेयर रूट तक पहुंचा दें, यानी अच्छी तरीके से ग्रूमिंग, मालिश करके और हर जगह उस तेल को पहुंचा दें। और पहुंचाने के बाद दो घंटे हमें उसे एक जगह बिठा देना है और उसके बाद यानी दो घंटे बाद आपको उसे किसी भी शैम्पू से, हालांकि अगर अच्छा शैम्पू हो, कोई भी एंटीटिक शैम्पू या कोई सा भी शैम्पू हो चल जाएगा, dog शैम्पू होना चाहिए, किसी भी शैम्पू से उसे स्नान करवा दें, वेल एंड गुड। बस गर्मी का मौसम चल रहा है तो सप्ताह में अगर आप दो बार ये कर लेते हैं तो गारंटीड किसी भी प्रकार की Ticks, माइट्स, फ्लीज आपके dog को परेशान नहीं करेगी और dog एकदम से हेल्दी और एक्टिव रहेगा, अदरवाइज वो स्ट्रेस में रहता है।